आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि WhatsApp में तो एंड टू एंड एन्क्रिप्शन है, मतलब या तो भेजने वाला मैसेज पढ़ सकता है या तो रिसीव करने वाला, उसे बीच में कोई भी नहीं पढ़ सकता। खुद WhatsApp भी उस मैसेज को नहीं पढ़ सकता क्योंकि एन्क्रिप्शन है। मतलब यहां पर मैसेज लॉक होके जाता है, वहां अनलॉक होता है। उसको अनलॉक करने की की सामने वाले के पास ही होती है या आपके पास होती है और किसी के पास नहीं होती है। इसीलिए जो WhatsApp messenger है वो बहुत ही सिक्योर और प्राइवेट है। लेकिन सवाल ये उठता है, मुझसे ये पूछा गया कि सागर भाई ये बताओ कि जब ये एंड टू एंड इंक्रिप्शन है तो हम किसी मैसेज को या किसी चैट को या ग्रुप को रिपोर्ट करते हैं तो WhatsApp company को कैसे पता चलता है कि ये जो मैसेज है वो गलत है और इसे बंद करना चाहिए या इसमें कुछ ना कुछ गलत तो हो रहा है? उनको कैसे पता चलता है जब एंड टू एंड इंक्रिप्शन है? इसके बारे में बात करने वाला हूं। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आप लोगों के दिमाग में भी ये बात आई होगी। तो मैं आपको बता दूं कि जब भी आप किसी भी मैसेज को फ्लैग करते हैं एंड रिपोर्ट करते हैं WhatsApp में, जो कि ज्यादातर लोग नहीं करते, आप कर सकते हैं, तो वो पर्टिकुलर मैसेज आप परमिशन दे रहे हैं WhatsApp को कि आप भाई आओ इसमें दखल दो। रिपोर्ट करने का मतलब आपको ये चीज दिखती नहीं है, लेकिन जब आप किसी मैसेज को रिपोर्ट करते हो तो वो मैसेज का कंटेंट, उस मैसेज की और बहुत सारी जानकारियां WhatsApp company तक पहुंचती हैं एक प्रॉपर रिपोर्ट बनके। और ये रिपोर्ट आप तैयार नहीं करते, ये रिपोर्ट अंदर ही अंदर आपका WhatsApp messenger या आपका फोन या मशीन या अंदर की जो भी कोडिंग है उसके अंदर वो तैयार करती है। आपको सिर्फ ये नजर आता है कि हाँ आपने सक्सेसफुली वो रिपोर्ट कर दिया, और बाद में जो सारा काम होता है वो WhatsApp team करती है, वो मैनुअली उसको चेक करती है उस मैसेज को। जी हाँ, जो पर्टिकुलर मैसेज आप रिपोर्ट कर रहे हैं वो मैसेज चला जाता है WhatsApp के पास, बाद में वो उसको एनालाइज करती है, चेक करती है क्या वो कोई ऐसी चीज़ है उनके गाइडलाइंस को वायलेट करती है, तो फिर वो उसको बंद कर मतलब हटा देते हैं मैसेज को। जो यूज़र है उसे 24 घंटे के लिए बैन कर देते हैं। और अगर उस पर्टिकुलर नंबर से जिसको आपने रिपोर्ट किया है बहुत सारे मैसेजेस के रिपोर्ट आते हैं तो WhatsApp permanently उस नंबर को बंद कर सकती है कि उस नंबर से वो WhatsApp नहीं चला सकता। और अगर थ्रेट बहुत बड़ा है, कोई बहुत गंदी चीज़ और गलत चीज़ कर रहा है जिससे पूरे देश की सुरक्षा को हानि हो सकती है, ऐसे केस में वो अथॉरिटीज़ तक भी कंप्लेन कर देती है WhatsApp कि अगर आप कुछ गलत मैसेज भेज रहे हैं तो। ये केस होता है तब भी जब आप किसी ग्रुप को रिपोर्ट करते हैं, तो जिस कंटेंट को आप रिपोर्ट करते हैं वो पर्टिकुलर कंटेंट WhatsApp team तक जाता है। एंड टू एंड एन्क्रिप्शन है, लेकिन तब तक ही जब तक आप उसे रिपोर्ट नहीं कर रहे हो। आप रिपोर्ट कर रहे हो, देखो ये नियम क्या कहता है एंड टू एंड एन्क्रिप्शन का, दो पार्टीज पढ़ सकती हैं, या तो भेजने वाला या तो रिसीव करने वाला। तो आप भेजने वाले भी हो सकते हो, रिसीव करने वाले भी हो सकते हो, मतलब आप इस पूरे पैक्ट का एक पूरे उसका एक हिस्सा है। अगर हिस्सा ही खुद अलाउ करे कंपनी को देखने के लिए तो कंपनी देख सकती है। और ये end to end encryption policy के अगेंस्ट नहीं है, क्योंकि वो लोग खुद से दखल नहीं दे रहे, आप उनको अलाउ कर रहे हैं कि आइए चेक कीजिए और देखिए ये मैसेज गलत है, मुझे ये अच्छा नहीं लगा या जो भी चीज़ है, और आप इसको फिर उसके लिए एक्शन लीजिए। I hope आप समझ गए होंगे कि कैसे आप जब आप रिपोर्ट करते हैं मैसेज को व्हाट्सएप में तो क्या होता है। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और मुझसे ये पूछेंगे लोग कि भाई व्हाट्सएप पर ऐसी क्या चीज़ है जो हमें नहीं भेजनी चाहिए, तो भाई ऐसी कोई भी चीज़ जो किसी को नुकसान दे, कोई ज़्यादा वायलेंट चीज़ हो, आक्रामक हो, कि सेल्फ इंजरी की चीज़ हो, हैरस करने की चीज़ हो, ये सारी चीज़ें नहीं भेजनी चाहिए आपको। एक खुशनुमा माहौल रखना चाहिए, ऐसी चीज़ भेजनी चाहिए जो सामने वाले को बहुत पसंद आए, बोले ओ वाओ अच्छा लगे उसको, ऐसी चीज़ें भेजनी चाहिए। I hope आपको मैंने जानकारी दे दी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग की इंटरेस्ट हो तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। 299 Rs के 3 इथिकल HACKING COURSES हैं जो कि साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग के बारे में आपको जानकारी दे देंगे। बहुत अच्छे कोर्सेज है, हिंदी में बनाए आप सभी लोगों के लिए, सीख सकते हो यार घर में बैठ के, वीडियो कोर्सेज है। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो आप, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो, ये बिल्कुल फ्री, इसके लिए कोई आपको पैसे नहीं देने पड़ेंगे, एकदम फ्री है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि मैं डेली एक टेक की नई वीडियो लेकर आता रहता हूँ। आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। Thank you so much and good bye.